नमस्कार, ये PBNS की हिंदी सेवा है और आप सुन रहे हैं PBNS podcast. G twenty India presidency के तहत पहली स्वास्थ्य कार्य समूह यानी HWG की बैठक आज से तिरुवनंतपुरम, केरल में आयोजित की जा रही है, जो 20 जनवरी तक चलेगी। भारत ने 1 दिसंबर 2022 को G20 की अध्यक्षता ग्रहण की थी। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने जानकारी दी है कि G20 इंडिया प्रेसिडेंसी के हेल्थ ट्रैक में चार स्वास्थ्य कार्य समूह की बैठक और एक हेल्थ मिनिस्ट्रियल मीटिंग शामिल होगी। इसके अलावा इन बैठकों में G20 सदस्य देशों, विशेष आमंत्रित देशों और संबंधित अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के प्रतिनिधि शामिल होंगे। यह बैठकें तिरुवनंतपुरम, केरल, गोवा, हैदराबाद, तेलंगाना और गांधीनगर, गुजरात सहित देश के विभिन्न स्थानों पर आयोजित की जाएगी। उल्लेखनीय है कि भारत वर्तमान में G20 ट्रोइका का हिस्सा है, जिसमें इंडोनेशिया, भारत और ब्राजील शामिल हैं। ऐसा पहली बार हो रहा है कि ट्रोइका में तीन विकासशील और उभरती अर्थव्यवस्थाएँ शामिल हैं और ये दुनिया के लिए सामूहिक रूप से महामारी के बाद एक स्वस्थ दुनिया के निर्माण की दिशा में काम करने का आह्वान करेगी। G20 थीम यानी एक पृथ्वी, एक परिवार, एक भविष्य, भारत के वसुधैव कुटुंबकम के दर्शन का प्रतिपादन करता है। ये बैठक दुनिया के लिए महामारी के बाद एक स्वस्थ विश्व के निर्माण की दिशा में मिलकर काम करने का आह्वान है। इस स्वास्थ्य कार्य समूह की बैठक के जरिए चिकित्सा संबंधी यात्रा एवं डिजिटल स्वास्थ्य दवाओं, निदानों और वैक्सीनों के अलावा परंपरागत चिकित्सा के लिए वैश्विक केंद्र बनाने पर भी जोर दिया जाएगा, जिसे लेकर कई कार्यशालाएँ और कार्यक्रम आयोजित किए जाएँगे। भारत का लक्ष्य स्वास्थ्य सहयोग में लगे विभिन्न बहुपक्षीय मंचों पर आयोजित चर्चाओं में समावेश हासिल करना और एकीकृत कार्य दिशा में काम करना है। इस उद्देश्य के लिए भारत ने G20 स्वास्थ्य ट्रैक के लिए निम्नलिखित तीन प्राथमिकताओं की पहचान की है। प्राथमिकता एक, स्वास्थ्य आपात स्थितियों की रोकथाम, तैयारी और प्रतिक्रिया, यानी एक स्वास्थ्य और एएमआर पर ध्यान देने के साथ। प्राथमिकता दो, सुरक्षित, प्रभावी, गुणवत्तायुक्त और सस्ती चिकित्सा प्रति उपायों यानी वैक्सीन, चिकित्सकीय और निदान तक पहुँच और उपलब्धता पर ध्यान देते हुए औषधि क्षेत्र में सहयोग को मजबूत बनाना। प्राथमिकता तीन, वैश्विक स्वास्थ्य कवरेज में सहायता और स्वास्थ्य देखभाल सेवा आपूर्ति में सुधार के लिए डिजिटल स्वास्थ्य नवाचार और समाधान।
भारत व्यापक डिजिटल स्वास्थ्य इकोसिस्टम को तैयार करने की कोशिश में जुटा हुआ है। ऐसे में स्वास्थ्य कार्य समूह की बैठक से डिजिटल स्वास्थ्य को बढ़ावा मिलेगा, ताकि सभी को बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएँ उपलब्ध कराने की दिशा में काम किया जा सके। केंद्र सरकार व्यापक डिजिटल स्वास्थ्य इकोसिस्टम को तैयार करने की कोशिश में लगी हुई है। स्वास्थ्य रिकॉर्ड के डिजिटलीकरण को बढ़ावा देने के लिए अस्पतालों, क्लिनिकों, नैदानिक प्रयोगशालाओं जैसी स्वास्थ्य सुविधाओं के लिए एक प्रोत्साहन योजना शुरू करने की भी योजना तैयार कर रही है। हाल ही में केंद्रीय मंत्री मनसुख मांडविया ने भी डिजिटल हेल्थ पर ज़ोर देते हुए कहा था कि भारत डिजिटल हेल्थ के क्षेत्र में अपनी उपलब्धियों को प्रदर्शित करेगा और उसे दुनिया में सबके लिए सस्ती और सर्वसुलभ स्वास्थ्य सेवाओं को उपलब्ध कराने के लिए विकल्प के रूप में पेश करेगा। G20 इंडिया प्रेसिडेंसी के तहत पहली स्वास्थ्य कार्य समूह की बैठक में भारत के पास मौका है कि वो दुनिया को परंपरागत चिकित्सा से परिचित कराए। परंपरागत चिकित्सा उपचार से आगे बढ़कर कल्याण को बढ़ावा देने की बात करता है। कोरोना महामारी के प्रभाव से बचने के लिए पूरी दुनिया ने परंपरागत चिकित्सा पर ध्यान दिया है। WHO के अनुसार दुनिया की लगभग 80 प्रतिशत आबादी आज पारंपरिक चिकित्सा का उपयोग करती है। पहली स्वास्थ्य कार्य समूह की बैठक में स्वास्थ्य विश्व के निर्माण की दिशा में मिलकर काम करने पर ज़ोर दिया जाएगा। ऐसे में वन अर्थ, वन हेल्थ महत्वपूर्ण है, जो स्वास्थ्य के क्षेत्र में व्यापक दृष्टिकोण पैदा करता है। पीएम मोदी ने भी इस वन अर्थ, वन हेल्थ के महत्व को समझाते हुए कहा था। वन अर्थ, वन हेल्थ का अर्थ है स्वास्थ्य का व्यापक दृष्टिकोण, चाहे वो समुद्री जीव हो, जंगली पशु हो, इंसान हो या पौधे, उनका स्वास्थ्य आपस में जुड़ा हुआ है। हमें उन्हें अलग अलग देखने के बजाय समग्रता से देखना चाहिए। धन्यवाद।